सभी मित्रों को जय जय सिया राम। प्रभु श्री राम की कृपा हमारे सभी मित्रों पर बनी रहे, यही हमारी मंगल कामना है। तो मित्रों, कल सीता नवमी है। मैं समस्त भारतवासी एवं यूट्यूब के सम्मानित मित्रगण को सीता नवमी के शुभ अवसर पर हार्दिक अभिनंदन करता हूँ। जनक सुता अजग जननी जानकी, अतिशय प्रिय करुणा निधान की, ताके जुग पद कमल मनाबऊ, अजा सुकृपा निर्मल मति पाबऊ। तो सीता नवमी का शुभ मुहूर्त कब है और सीता नवमी को कैसे माँ सीता का पूजन करें और व्रत का महत्व क्या है, इसी के संदर्भ में आज बताएंगे। हिंदू पंचांग के अनुसार वैशाख मास के शुक्ल पक्ष की नवमी तिथि को सीता नवमी का पावन पर्व पड़ता है और इस साल यह 28 अप्रैल को सायंकाल चार बज के एक मिनट से शुरू होकर 29 अप्रैल को सायंकाल छह बज के बाईस मिनट तक रहेगी। ऐसे में उदया तिथि के अनुसार सीता नवमी इस साल 29 अप्रैल को ही मनाई जाएगी। पंचांग के अनुसार सीता नवमी की पूजा का शुभ मुहूर्त 23 तारीख के दिन प्रातःकाल दस बज के उनसठ मिनट से दोपहर एक बजकर अड़तीस मिनट तक रहेगा। सीता नवमी के पर्व पर माता जानकी की पूजा करने के लिए प्रातःकाल सूर्योदय से पहले उठना चाहिए। इसके बाद तन और मन से पवित्र होकर अपने घर के ईशान कोण पर एक चौकी पर पीले रंग का कपड़ा बिछाकर उस पर माता जानकी और भगवान राम की प्रतिमा स्थापित करना चाहिए। इसके बाद भगवान श्री राम और माँ सीता को फल, फूल, चंदन आदि अर्पित करने के बाद शुद्ध घी का दिया जलाना चाहिए और माता जानकी के मंत्र ओम सीताय नमः का पूरी श्रद्धा और विश्वास के साथ जप करें। सीता नवमी के दिन माता जानकी की पूजा में विशेष रूप से लाल रंग के फूल और श्रृंगार की सामग्री अर्पित करना चाहिए। हिंदू मान्यता के अनुसार जिस पावन तिथि पर राजा जनक की पुत्री माता सीता का प्रकट हुआ था, उस दिन विधि विधान से माँ सीता की पूजा करने से सुख सौभाग्य की प्राप्त होती है। मान्यता है कि जिन कन्याओं के विवाह में विलंब हो रहा हो या फिर उन्हें मनचाहा जीवन साथी मिलने में दिक्कत हो रही हो, तो उन्हें सीता नवमी के दिन पूजा करने से माँ सीता का आशीर्वाद मिलता है और मनचाहा जीवन साथी मिल जाता है। तो बोलिए जय जय सिया राम, जय सिया राम।